गांडिव के उस डंकार की अनुभूती तुम्हे कराता हूं क्यों काता हूं अर्जुन की गाथा ये एहसास तुम्हे करवाता हूं योध्धा तो अनेक थें फिर अर्जुन मुझको प्रिये क्यों सबतो आखिर लड़े ही थें फिर अर्जुन के साथ ही तना प्रेम क्यों कौरव सेना देख सामने उत्तर के होश उड़ गए छोड़ा सस्त्र और कुदारत से रणभूमी से भागने लगें देख द्रिश ये रणभूमी में व्रिनला रूपी अर्जुन गरज बने छोड़ा धुरा और हुए सज्ज अर्जुन रणभूमी में आप बने आज ना युद्ध में स्री कृष्ण होंगे कवच कुंडल होगा कर्ण के पास पूरी कौरव सेना होगी भीश में द्रोण सब एक साथ देवदत शंक से हुआ शुरुवात कौरवों में अजीव निरासा छाने लगी गुरु द्रोण को हुआ आभास कि अर्जुन की आगमन होने लगी देवतागण भी हुए एक अत्रित भिराट युद्ध को देखने को एक तरफ है अर्जुन केला तो सामने पूरी कुरुवन्ष है हुआ शुरुवात उस भयानक युद्ध का करके गुरुवों को प्रणाम पहले ही तीर से कर्ण हुए घायल भाग पड़े फिर से खो के सम्मान अश्वत धामा आए सामने तीरों की बारिश करने लगें पार्थ को पराजित करने है तू युद्ध भव्यवों करने लगें लेकिन फिर भी बात वही की अर्जुन तो फिर अर्जुन था हुए नत्मस्तक छोडा रण आकिर पार्थ के आगे कौन था क्रिपा चारे भी हुए पराजित अर्जुन के आगे उस दिन नियती तो कुछ और ही थी उस नरके सामने उस दिन समय आ गया रण भूमी में त्रून के समक्ष उनका प्रियेश्चिश्च है गुरु के हर तीर का उत्तर पार्थ आदर सहित दे रहे थे सिक्षक की है कागरता से गुरहन ये प्रमान आज वो दे रहे थे पार्थ के इस पराक्रम का अनन्द गुरुद्रोन भी उठा रहे थे देवता भी थे चकित मानो रुद्र स्वैम युद्ध कर रहे थे अंततह गुरु द्रोन को भी परास्त किया गांडियुधारी ने जय जय कार फिर लगने लगी अद्भुत पराक्रम दिखाया अरजुन ने गुरु द्रोन की खुशी का ठीकाना ना था उस दिन समझ आया क्यूं पार्थभव्य है कारव को भी उस दिन सेनाओ में विध्वण्स मचने लगी रक्त की धाराएं बहने लगी पार्थ के उन तीरों से क्यूरु सेना कराने लगी जिधर चलते थे तीर पार्थ के अंधकार छा जाता था विध्वन्स मचाने को मानो स्वेंव वज्र आज उतर आया था देखकर इस भयावा दृष्चे को दुरियोधन घबराने लगा किया आगरह महा महीम को अर्जुन की गाथा सुनाने लगा अब सामने आ चुके थे सदी के सबसे क्रांतिकारी योद्धा अर्जुन को कुछ शन रोकने का इनी मेथा सामर्थे बढ़ा भीष्म पितामा के उग्र रूप का दर्शन अर्जुन को भी हो गया काट डाला प्रत्यंचा गांडियू की कवच जमी पे गिरा डाला लेकिन अर्जुन तो अर्जुन था अगले शन ही तयार मिला दिखाया ऐसा पराक्रम युद में की पितामा को भी प्रसन किया हुए पराजित बाबा भीषम भी उस दिन प्रिये पोत्र के आगे ध्रदय उनका करुणा से भरा सबकुछ नियोच्छावर पार्थ के आगे सुर्यास्तब होने वाली थी युद एक तरफा हो गया था लेकिन दुरियोधन ने दिया आदेश सबने एक साथ आक्रमन गिया था अर्जुन को भी अब जल्द से जल्द युद समाप्ती करनी थी गुरु जनों का अनादर करना मनसा उसकी ना कभी थी समोहन अस्त्र का चखा स्वाद उस दिन कौरव सेना ने छोड़ा रण और भागे दुरियोधन साथ दी कौरव सेना ने बात पार्थ में बहुत अलग थी बाकी यो धाउं की तुल्णा में सबका प्रिये युँ ही नहीं था कुछ तो देखा था काना ने हरे कृष्टा